लोग सभा में राउल गांधी का पीएम मोधी पर बड़ा हमला कहा मनिपूर पीएम के लिए हिंदुस्तान नहीं मनिपूर में हिंदुस्तान की हत्या की है राहूल गांधी का बीजेपी पर ताबर तोड हमला कहा, आप भारत माता के रखवाले नहीं हत्यारे हो, बीजेपी देश भक्त नहीं, देश त्रोही है राउल गांधी ने पीए मोधी की तुलना रावन से की कहा रावन सिर्फ दो लोगों की सुनता था वैसे ही मोधी जी सिर्फ अमिश शाह और अदानी की सुनते हैं राउल गांधी ने अदानी का नाम लेकर बीजेपी को घेरा कहा बीजेपी को डढ़ने की जरुवत नहीं बीजेपी सांसदों ने किया हंगाबा राउल गांधी ने अपने मनिपूर दोरे का भी जिक्र किया कहा मैंने मनिपूर के लोगों का दर्द सुना अविश्वास प्रस्ताव पर सदन में बोले ग्रिह मंत्री अमित शाह कहा भ्रहम फैल आने के लिए लाए गया प्रस्ताव जंता और सदन दोनों को सरकार पर विश्वास लोग समा में मनिपूर के मुद्य पर ग्रिह मंत्री ने कहा इससे सहमत हूँ की शर्मनाक घटना हुई हिंसा का तांडव हुआ लेकिन विपक्ष का इस पर राजनीती करना शर्मनाक है ग्री मंत्री अमित शाह ने कहा मनिपूर हिंसा का कोई समर्था नहीं कर सकता मनिपूर हायो कोड के फैसले ने आग में घी डालने का काम किया ग्री मंत्री अमित शाह ने मनिपूर के वाइरल वीडियो पर भी दिया जवाब कहा मनिपूर का वाइरल वीडियो समाज के लिए धबा वीडियो पहले ही जाच एजेंसियों को देना चाहिए था वाइरल वीडियो को लेकर शाह ने कहा सतर से ठीक पहले कैसे वाइरल हुआ वीडियो पहले मिलता तो आरोपी जल्दी पकड़े जाते इस मामले में नौ लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है अमित शाह ने राहूल गांधी पर हमला बोलते हुए कहा उन्हें राजनीती में 13 बार लॉंच किया गया फिर भी फेल हो गए अव विश्वास प्रस्ताव पर प्रधान मंतरी बोधी कल संसत में देंगे जवाब लोगसभा में वित मंतरी निर्मला सीता रमन भी मनिपूर पर बोलेंगी मनिपूर को लेकर कॉंग्रेस की प्रवक्ता सुप्रियार श्रीनेत ने स्मिर्थी रानी को घेरा कहा जब तक वो भयावः वीडियो नहीं आया तब तक मुह से एक शब्द नहीं फूटा राहुल गांधी पर महिला सांसदों को फ्लाइंग किस के इशारे का आरोप है बीजेपी की महिला सांसदों ने स्पीकर से शिकायत की BJP सांसद स्मृत्य राणी ने राहूल गांधी पर बोला हमला कहा भदर्ता और महिलाओं पर टिपणी करना गांधी परिवार के संसकार BJP नेता रीता भगुणा ने राहूल गांधी को लेकर कहा लोग तंत्र में संसदी मर्यादा होती है राहूल ने बचकाना हरकक की यूपी के डेपिटी सीम केश्य मौरे ने कहा राहूल गांधी जी को फ्लाइंग किस और गले पड़ने की पुरानी बिमारी है मनिपूर के मुद्य पर कॉंग्रेस के संसदी करण और परिवारवाद भारत छोड़ो राजस्तान के बासवाड़ा में पहुंचे राहूल गांधी मान गढ़ धाम से राहूल ने छोड़ा सियासी तीर बासवाड़ा में राहूल गांधी ने आदिवासी समुदाय को संबोधित करते हुए बीजेपी पर निशाना साधा कहा कुछ लोग चाहते ही नहीं कि आप जंगल से बाहर निकलें यौन शोशन मामले में बीजेपी सांसत ब्रिजबूशन के खिलाप आरूप तैकरने पर सुलवाई पूरी छे लोगों के आरूप पर तैयर की गई थी चार्शीट गुरू ग्राब में विधाय गोपाल कांडा के घर और दफ्तर पर छापे मारी सुबह छे बजे से चल रही है एडी की रेट हरियाना के नुव में सुधर रहे हैं हालाद हरियाना वीजेपी के प्रत्रिदी मंडल ने प्रभावीत शित्रों का दौरा किया बार के वक्त कोताही बरतने के मामले में सीम खटर ने लिया एक्शन हरियाना सिचाई विभाग के चीफ इंजीनियर ता नेजा सस्पेट PCS अधिकारी जोती मौरे के खिलाफ जाच हुई तेज जाच कमिटी के सामने पेश हुए आलोफ मौरे ग्यानवापी परिसर के सर्वेस्पल से मीडिया को दूर रखने का आदेश जिला जज ने कहा A.S.I. खबर लीक ना करे यूपी के मतुरा में रेलवे लाइन से अतिकर्मन हटाने के लिए चला प्रिशासन का बुल्डोजर अवैध मकान दोड़ गए सारस के साथ दोस्ती को लेकर चर्चित आरिफ की अब बाज से हुई दोस्ती घायल अवस्था में आरिफ को मिला था बाज मुंबई के चर्च गेट रिलाके में स्पोर्ट्स शॉप में आग लगने से हड़कंप लाखों का सावान खाग MP के विदिश्या में दोगुटों के बीच पत्राओं हालात पर काबू पाने के लिए मौके पर पहुची पुलिस मद्यप्रदेश के शहडोल में औरियंट पेपर मिल की पाइप लाइन फटने से मचा हड़कंप बारह से जादा करमचारी खायल एक ही मौन मद्यप्रदेश में स्वास्त विभाग के रिटाइड करमचारी के यहां लोका युक्त का च्छापा 10 करोर की मिली संपत्ती मद्यप्रदेश के दुर्ग में बदमाशों पर पॉलिस का बड़ा एक्शन सालों से फरार चल रहे धाइसों से जादा अपरादियों को गिरफतार कर भेजा गया जी वश्यमंगाल के दक्षन पर गना जिले में पूरुव प्रधान की चाकू मार कर हत्या के बाद बिगड़े हालात बसनाती गाउं में जम कर हुआ बवार केदारनाथ हाइवे का एक बड़ा हिस्सा तूटकर गिरा देवी धार में वाहनों की आबा जाही बंद हजारों लोग रास्ते में फसे उत्राखंड के कोट द्वार में सुखरो नदी पर बना पुल हुआ शतिग्रस्त कोट द्वार से राइपूर नगीना का संपर्ख तूटा दूद की सप्लाई पर बुरा असर उत्राखंड के विकास नगर में बारिशे से भारी तबाही कई घर शतिग्रस्त उत्राखंड के सीम पुषकर भामी ने लोगों से यात्रा को लेकर की है अपील कहा जानकारी लेकर ही यात्रा करें लैंड्सलाइट के कारण जमू श्रीनगर हाइवे हुआ ब्लॉक एनेच-44 पर यात्रा करने से लोगों को रुखा गया जारखंड के गुड़ा में भारी बारिश से बार जैसे हालात जान जोकी में डालकर सड़क पार कर रहे हैं लोग पाकिस्तान में तो शाखाना के गिफ्ट किये जाएंगे निलाम रकम से घरीबों की मदद का दाबा